हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम धीरज मोहन द्विवेदी एंड स्वागत है आपके फेवरेट चैनल Magnet Brains पर। Magnet Brains एक ऐसा चैनल जहां पर आपको मिलता है बिल्कुल फ्री ऑनलाइन एजुकेशन और वो भी एक क्वालिटी एजुकेशन के साथ। तो चलें शुरू करेंगे हम आज आपके class 12 physics का जो चैप्टर है, chapter number 4, that is moving charges and magnetism का एक बहुत ही ज्यादा important topic, that is moving coil galvanometer. ठीक है, तो ये एक ऐसा टॉपिक है जहां से क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं, है ना, तो बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, ध्यान से आप लोग यहां पर सुनना इसको। तो शुरू करते हैं moving coil galvanometer. देखो, पहले तो मैं आपको बताऊं कि ये जो गैल्वेनोमीटर है ना, moving coil galvanometer, ये एक इंस्ट्रूमेंट है जिसका इस्तेमाल किया जाता है to detect the presence of current and also to measure a small current, है कि नहीं? क्योंकि हम कहते हैं कि गैल्वेनोमीटर बहुत ही सेंसिटिव इंस्ट्रूमेंट होता है, मतलब बहुत ही स्मॉल करंट भी होगा ना तो वो डिटेक्ट कर लेगा कि यहां सर्किट में करंट है और उसको वो मेजर भी कर सकता है। ठीक है, तो यहां पर डेफिनेशन देखो, moving coil galvanometer is an instrument used for detection and measurement of small electric current. ठीक है, तो ये इसका डेफिनेशन हो गया, मतलब ये एक्चुअली में होता है गैल्वेनोमीटर। ठीक है, ये किस Principle पे काम करता है, बोलते हैं ना किस सिद्धांत पे काम करता है ये। तो मेरी बात को सुनना, गैल्वेनोमीटर के अंदर बेसिकली एक रेक्टेंगुलर कॉइल होता है, मतलब एक कॉइल होता है जिसमें करंट का जब फ्लो होगा और उस कॉइल को मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं, तो बेसिकली गैल्वेनोमीटर के अंदर एक कॉइल है, ठीक है, जो मैग्नेटिक फील्ड के बीच में रखा हुआ है, और उस कॉइल में जब करंट का फ्लो होगा ना तो उस कॉइल पे क्या एक्ट होगा, टॉर्क, और टॉर्क की वजह से वो डिफ्लेक्ट होगा, और उसी से कनेक्टेड रहता है निडल, तो निडल भी क्या होगा, डिफ्लेक्ट होगा, मतलब वहां पर समझ में आ जाएगा कि वहां पर करंट है। ठीक है, तो it is based on the fact that when a coil carrying current placed in a magnetic field, then it experiences a torque. जो हमारा प्रीवियस Video था उसमें मैंने पूरा बताया हुआ है आपको कि कैसे टॉर्क लगता है, वो टॉर्क का एक्सप्रेशन क्या होता है, वो सब आपको प्रीवियस Video में मिल जाएगा आपको। ठीक है, तो इसी बेस पे, इसी फैक्ट पे ये बेस्ड है। तो देखो क्या लिखा हुआ है, its working is based on the fact that when a current carrying coil is placed in a uniform magnetic field, it experiences a torque. ठीक है, इसी Principle पे ये काम करेगा गैल्वेनोमीटर। तो चलो अब मैं आपको बताता हूं कि वो गैल्वेनोमीटर के अंदर क्या-क्या होता है, उसके कंस्ट्रक्शन को लेके बात करते हैं अपन। ठीक है, आओ देखो ध्यान से यहां पर।
ये रहा आपका moving coil galvanometer का एक डायग्राम यहां पर आपको दिख रहा है, ठीक है। मैं एक एक करके चीजों को आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं, ध्यान से सुनना आप लोग। देखो ये जो आपको दिख रहा है ना, ये ये आपको एक रेक्टेंगुलर फ्रेम दिख रहा है, ये फ्रेम है, ये एक रेक्टेंगुलर फ्रेम है, दिख रहा है आपको। रेक्टेंगुलर फ्रेम भी लेते हैं और सर्कुलर फ्रेम भी ले सकते हैं। अभी यहां पर क्या है, रेक्टेंगुलर फ्रेम है, ठीक है। ये जो आपका रेक्टेंगुलर फ्रेम है ना, ये जनरली हम लोग ब्रास का बनाते हैं, ब्रास का रखते हैं, ठीक है। तो ये आपका रेक्टेंगुलर फ्रेम है, रेक्टेंगुलर फ्रेम, ठीक है। उस रेक्टेंगुलर फ्रेम के बाहर हम लोग वाइंडिंग्स करते हैं। ये देखो वाइंडिंग्स हैं, ये ये वाइंडिंग्स हैं, मतलब बहुत सारे टर्न्स हैं यहां पर। तो वो जो आपका रेक्टेंगुलर फ्रेम है ना ब्रास का, उसके ऊपर कॉपर वायर की वाइंडिंग्स करते हैं बहुत सारी, having n number of turns. यहां तो आपको सिर्फ दो ही दिख रहे हैं, है ना, ऐसे बहुत सारे टर्न्स होते हैं उसमें, वो कॉपर के होते हैं, ठीक है। तो ये आपका हो गया कॉपर वाइंडिंग्स, कॉपर वाइंडिंग्स, ठीक है, क्लियर है यहां पर। मान लेते हैं कि let n be the number of turns, ठीक है। चलो ये तो हो गया कहानी, अब सुनना ध्यान से। इसके बाद ये जो आपका वाइंडिंग का जो एंड है उसको हम लोग कनेक्ट करते हैं इस हेड से, इसे कहते हैं टॉर्शन हेड, टॉर्शन हेड, ठीक है। अब देखो यहां पर बेसिकली ये जो आपका कॉपर वायर है ना, यहां पर एक मिरर है, ये एम क्या है, एक मिरर बोल रहे हैं, मिरर। ये मिरर होता है, कॉन्केव मिरर होता है, ठीक है, जिसके थ्रू हम डिफ्लेक्शन देखते हैं, ठीक है। चलो अभी देखो, इसके बाद ये जो आपको दिख रहा है ना, ये आपका बेसिकली एक स्ट्रिप होता है जो किस मटेरियल का बना होता है, फॉस्फोर ब्रॉन्ज स्ट्रिप। ये क्या होता है, फॉस्फोर ब्रॉन्ज स्ट्रिप, ठीक है। क्यों यूज करते हैं इस मटेरियल का स्ट्रिप, वो अभी मैं आपको बताता हूं थोड़ी देर के बाद, अभी मेरी बात को सुनना। तो कॉपर वायर, यहां पर ये मिरर, उसके बाद ये फॉस्फोर ब्रॉन्ज स्ट्रिप, ठीक है, उसके बाद वो कनेक्टेड है किससे, टॉर्शन हेड से, ठीक, क्लियर है कहानी, ठीक है। इसे हम लोग बेसिकली एक स्क्रू टाइप है ये, इसे हम बोल रहे हैं टॉर्शन हेड, ठीक है। अब देखो उसके बाद यहां पर इस रेक्टेंगुलर फ्रेम के अंदर आपको एक सिलेंड्रिकल शेप का कोई ऑब्जेक्ट दिख रहा होगा, इसे हम कहते हैं, ठीक है, ये जो आपका है ये सॉफ्ट आयरन कोर का मटेरियल होता है, ठीक है, it is a soft iron core, it is a soft iron core. मेरी बात को सुनना ध्यान से, सॉफ्ट आयरन कोर का मतलब ये नहीं कि छूने में सॉफ्ट होगा। सॉफ्ट आयरन कोर एक बहुत ही अच्छा मैग्नेटिक मटेरियल होता है, है कि नहीं? तो वो सॉफ्ट आयरन कोर हम लोग इस फ्रेम के अंदर प्लेस करते हैं, ठीक है। अगर ये रेक्टेंगुलर फ्रेम है तो सॉफ्ट आयरन कोर हम सिलेंड्रिकल शेप में प्लेस करते हैं। अगर ये सर्कुलर कॉइल होता ना, सर्कुलर फ्रेम होता ना, तो हम लोग यहां पर स्फेरिकल शेप में रखते सॉफ्ट आयरन कोर, ठीक है। मैं लिख देता हूं यहां पर, for rectangular frame, for rectangular frame we use cylindrical soft iron core, cylindrical soft iron core. लेकिन अगर ये सर्कुलर होगा ना आपका फ्रेम जो ब्रास का बना हुआ है, उस केस में जो सॉफ्ट आयरन कोर है ना वो हम यूज करेंगे स्फेयर शेप का, ठीक है। तो for circular frame, for circular frame we use spherical soft iron core. Clear? ठीक है, चलो अभी बताऊंगा सबका यूजेस क्या-क्या है, ठीक है। अभी बस मैं लेबलिंग कर रहा हूं यहां पर, ठीक है, अब ध्यान देना। इसके बाद ये आपको दिख रहा है दो यहां पर बार मैग्नेट्स हैं, ये आपका नॉर्थ पोल साउथ पोल है बार मैग्नेट्स का, ठीक है। तो ये क्या काम करेगा, मैग्नेटिक फील्ड प्रोवाइड करेगा उस कॉइल को, है कि नहीं। अच्छा, ये जो आप यहां पर मैग्नेट प्रोवाइड करते हो ना, इसका जो एंड है वो कॉन्केव जैसा होता है, देखो ना कि फ्लैट, कॉन्केव जैसा, ठीक है। तो कॉन्केव का रीजन है वो भी मैं आपको थोड़ी देर के बाद बताऊंगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका फील्ड मैग्नेट्स जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोवाइड कर रहे हैं, तो ये हो गया आपके फील्ड मैग्नेट्स, फील्ड मैग्नेट्स, इनका काम है मैग्नेटिक फील्ड प्रोवाइड करना। ठीक है, क्लियर? ठीक है, अब देखो यहां पर ये जो आपका एक और एंड है वाइंडिंग का, उसको हमने एक स्प्रिंग से कनेक्ट किया है। ठीक है, जो दूसरा एंड है आपकी वाइंडिंग का, कॉपर वाइंडिंग का, उसको हमने एक स्प्रिंग से कनेक्ट किया है। ये स्प्रिंग भी फॉस्फोर ब्रॉन्ज का ही बना होता है, फॉस्फोर ब्रॉन्ज का ही बना होता है ये। ठीक है, चलो अब देखो यहां पर आपको दिख रहे हैं यहां पर दो टर्मिनल्स T1 and T2। Terminals का मतलब जो भी एक्सटर्नल सर्किट होगा उसका जो वायर के जो दोनों एंड्स होंगे वो हम लोग इस टर्मिनल T1 और T2 में कनेक्ट करेंगे, है कि नहीं? तो सर्किट में कनेक्ट करने के लिए ये टर्मिनल्स हैं T1 and T2। ठीक है, अगर मान लो आपने एक एंड कनेक्ट किया T1 से और दूसरा T2 से, ठीक है, तो देखो करंट कैसे जाएगा, इसमें से करंट गया ऐसे, यहां पर फिर करंट ऐसे गया, ये ऐसा करंट गया, फिर ये स्प्रिंग के उससे होते हुए करंट, ये टर्मिनल T2 और ये उसका दूसरा एंड हो जाएगा। ठीक है, तो T1 T2 क्या है? टर्मिनल्स हैं, टर्मिनल्स। क्लियर? ठीक है, और ये जो आपको बेस में दिख रहा है ना, इसे कहते हैं लेवलिंग स्क्रू। ठीक है, इसे कहते हैं levelling screw, levelling screw. Levelling screw जानते हो ना क्या होता है कि अगर मान लो सरफेस अनइवन है तो उसको लेवल करने के लिए, ठीक है, लेवलिंग स्क्रू दी जाती है ताकि आप बिल्कुल उसको हॉरिजॉन्टल बना पाओ, लेवलिंग स्क्रू। क्लियर? ठीक है, तो ये होता है आपका पूरा गैल्वेनोमीटर के अंदर की कहानी। इसको हम लोग, इसको हम लोग एनकेस करते हैं एक नॉन मेटेलिक बॉक्स के अंदर, ताकि एयर से एक्सपोज ना हो, है ना, तो एयर की वजह से कोई डिस्टर्बेंस अंदर ना आए। ठीक है, चलो अब मैं आपको यहां पर वर्किंग बताता हूं। ठीक है, क्या कहानी होती है। देखो, जब हम यहां पर इस टर्मिनल T1 और T2 से, ठीक है, सर्किट में कनेक्ट करते हैं, ठीक है, तो उस वक्त इस कॉइल में करंट आएगा। ठीक है, जैसे ही आप गैल्वेनोमीटर को सर्किट में कनेक्ट करोगे, है ना, तो T1 के थ्रू आपका करंट आया और वो करंट कहां गया, उस कॉपर वाइंडिंग्स में गया। ठीक है, और ये कॉपर वाइंडिंग्स मतलब इस रेक्टेंगुलर कॉइल में करंट गया। ठीक है, तो अब बताओ यहां पर जो करंट है वो फ्लो कर रहा है उस कॉइल में, ठीक है, तो उस कॉइल में अगर करंट फ्लो कर रहा है और वहां पर ऑलरेडी मैग्नेटिक फील्ड प्रेजेंट है, और आपको यह पता है ना कि जब कोई कॉइल में करंट फ्लो कर रहा है और वो कॉइल अगर किसी दूसरे मैग्नेटिक फील्ड में प्लेस्ड है तो उसके ऊपर क्या लगेगा, टॉर्क लगेगा। ठीक है, तो ये देखो ये फ्रेम है, ठीक है, जैसे ही इसमें करंट का फ्लो होगा, है ना, इसमें टॉर्क लगेगा, ये हम पढ़ चुके हैं प्रीवियस वीडियो में। और जैसे ही टॉर्क लगेगा ये अपने पोजीशन से क्या होगा, डिफ्लेक्ट होगा, है कि नहीं। तो जब ये अपने पोजीशन से डिफ्लेक्ट होगा और इसी से कनेक्टेड रहेगा आपका नीडल, ठीक है, और उस नीडल को आप मिरर के थ्रू देखोगे तो उस नीडल में भी क्या दिखेगा, डिफ्लेक्शन। जब ये आपका डिफ्लेक्ट होगा तो ये आपका जो नीडल है वो भी क्या होगा, डिफ्लेक्ट। और नीडल में डिफ्लेक्शन दिख गया, that means circuit में करंट है, क्योंकि करंट की वजह से ही वहां पर टॉर्क आया है, हाँ है ना, इज इट क्लियर? अब मेरी बात को सुनना ध्यान से, यहां पर और जो चीजें हैं उसका क्या-क्या काम है। देखो यहां पर जो रेडियल, ये जो आपका है ना फील्ड मैग्नेट्स, ये फील्ड मैग्नेट्स को हम कॉन्केव शेप में रखते हैं। कॉन्केव शेप में क्यों रखते हैं? क्योंकि कॉन्केव शेप में अगर रहेगा ना तो मैग्नेटिक फील्ड का कोई लीकेज नहीं होगा। पहला रीजन तो ये है, ठीक है। जो भी मैग्नेटिक फील्ड निकलेगा ना वो कहीं बाहर नहीं जाएगा, मतलब बहुत ही मिनिमम लीकेज होगा, मतलब पूरा का पूरा मैग्नेटिक फील्ड उस कॉइल के ऊपर फॉल होगा, ऐसा बोल सकते हैं अपन, ठीक है। दूसरा रीजन यह है कॉन्केव शेप का कि जो आपका मैग्नेटिक फील्ड होगा ना वो रेडियल होगा, किसके, उस कॉइल के, ताकि वहां पर हमेशा मैक्सिमम टॉर्क कंडीशन बना रहे। अब मैक्सिमम टॉर्क कंडीशन के लिए हमें, मैं आपको फॉर्मूला बताता हूं। देखो आप ये बताओ, यहां देखो टॉर्क का फॉर्मूला होता है N A B I sine alpha. ये फॉर्मूला हम लोगों ने प्रीवियस वीडियो में देखा हुआ है, ठीक, जिसमें अल्फा क्या होता है, angle between magnetic field and area vector of coil, ठीक। अब बताओ अगर ये अल्फा 90 डिग्री होगा तो मैक्सिमम टॉर्क होगा ना, because sine 90 is 1 which is maximum value. तो आप बताओ मैक्सिमम टॉर्क के लिए ये 90 होना चाहिए, तो आपका हो जाएगा एन ए बी आई, मतलब अल्फा इक्वल टू 90 डिग्री।
और हम चाहते हैं कि मैक्सिमम टॉर्क वहां पर हमेशा के हर पोजीशन पे मैक्सिमम टॉर्क बना रहे। अब जरा सोचो, अभी ये कॉइल ऐसे है, ठीक। अब देखो फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ऐसी जा रही हैं। आप बताना इस कंडीशन में मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इस प्लेन के अलोंग है कि नहीं, और एरिया वेक्टर इसके परपेंडिकुलर होगा। भाई किसी कॉइल का जो एरिया वेक्टर होता है वो उस प्लेन के परपेंडिकुलर होता है, तो ये एरिया वेक्टर, ये आपका मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, तो दोनों आपस में क्या हुए, 90 डिग्री हुए। मतलब ये मैक्सिमम टॉर्क कंडीशन है कि नहीं, है कि नहीं। अब देखो जो आपका मैग्नेटिक फील्ड लाइंस निकल रही हैं उस मैग्नेट से, ठीक है, वो कॉन्केव शेप होने की वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस निकलेंगी ना, वो इसके हर पोजीशन पे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या रहेंगी, इसके अलोंग रहेंगी, मतलब एरिया वेक्टर के परपेंडिकुलर रहेंगी, ठीक है। तो यहां पर जो मैग्नेट है ना, वो प्रोवाइड करता है रेडियल मैग्नेटिक फील्ड, मतलब वो वो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस प्रोवाइड करेगा जो उसके एरिया वेक्टर के परपेंडिकुलर हो। साथ ही साथ जो अंदर आपको सॉफ्ट आयरन कोर दिख रहा है उसका मेजर रीजन यही है, सुनना ध्यान से। अब मैं बताने जा रहा हूं जो अंदर सॉफ्ट आयरन कोर प्लेस किया है उसका रीजन क्या है प्लेस करने का। सॉफ्ट आयरन कोर, ठीक है, provide radial magnetic field to the coil at all position so that so that torque remain maximum in all positions. तो सुनना ध्यान से क्या होता है, देखो यहां पर देखना, ये जो आपका सॉफ्ट आयरन कोर है बीच वाला, ठीक है, वो क्या करेगा, जैसे मान लो आपका ये कॉइल डिफ्लेक्ट हुआ, ठीक है, तो जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस निकली है, निकली है ना यहां से, वो due to soft iron core वो ऐसे रिपेल हो जाएंगी, ठीक है। कैसे हो जाएंगे रिपेल? ऐसे रिपेल हो जाएंगी, मतलब ऐसे टिल्ट हुआ ना, तो अब तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इस प्लेन के अलोंग नहीं होनी चाहिए। देखो इस प्लेन के अलोंग मैग्नेटिक फील्ड्स नहीं होनी चाहिए, लेकिन due to soft iron core वो उस मैग्नेटिक फील्ड लाइन को क्या करेगा, रिपेल कर देगा, है कि नहीं? लाइक this, ये देखो ये आपका सॉफ्ट आयरन कोर है, इसका टॉप व्यू दिखा रहा हूं मैं आपको। ये देखो ये आपका है उसका टॉप व्यू। तुम बताओ ये जो आपका सिलेंडर है इसका टॉप व्यू कैसा होगा, सर्कुलर। तो जो भी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस निकलेंगी ना ऐसे, वो ऐसे हो जाएंगी, वो ऐसे हो जाएंगी, मतलब यहां पर जो कॉइल होगा, कॉइल, ठीक है, अगर ये कॉइल ऐसे टर्न हुआ है तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो निकली है वो भी ऐसे ही टर्न हो जाएंगी। मतलब मैं इन शॉर्ट ये कहूं कि आपका जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है ना, due to soft iron core हमेशा उस कॉइल के प्लेन के अलोंग ही रहेगा। तो अगर मैग्नेटिक फील्ड लाइन उस कॉइल के प्लेन के अलोंग है, मतलब जो आपका एरिया वेक्टर होगा उसके परपेंडिकुलर रहेगा, मतलब हर समय वहां पर मैक्सिमम टॉर्क कंडीशन बनी रहेगी। आ रही है बात समझ में? तो मैं यहां पर लिख देता हूं, ये जो सॉफ्ट आयरन कोर है, ठीक है, इसके बारे में मैं लिख देता हूं यहां पर, देखो ध्यान से, it enable, it enable radial magnetic field, radial magnetic field at all positions, at all positions, and due to radial magnetic field the torque will remain maximum at all positions. ठीक है कि नहीं है? आ रही है कहानी यहां पर समझ में? अब देखो, सुनो क्या होता है, हमें मैक्सिमम टॉर्क कंडीशन क्यों बना के रखनी होती है, ठीक है, उसके पीछे मैं रीजन आपको देता हूं, ठीक है, ध्यान देना बस। इधर देखो, यहां पर देखो ध्यान से, अगर मैंने बोला कि अगर मैंने यहां पर अल्फा को 90 डिग्री नहीं रखा, ठीक है, तो क्या कहानी होगी, देखो ध्यान से, ये देखो, आप ये बताओ यहां पर टॉर्क का एक्सप्रेशन क्या है, N A B I sine alpha, ठीक है। अगर मैंने अल्फा को 90 डिग्री फिक्स नहीं किया, मतलब अल्फा की वैल्यू वैरी कर रही है, तो आप बताओ ये जो टॉर्क है वो करंट पे भी डिपेंड करेगा और ये अल्फा पे भी डिपेंड करेगा। मतलब अगर ये अल्फा वैरी करेगा तो क्या मैं टॉर्क को डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आई बोल सकता हूं क्या? नहीं बोल सकता हूं, अगर अल्फा वैरी करेगा तो, है कि नहीं? तो अगर अल्फा कांस्टेंट रहेगा तभी तो आप बोल सकते हो कि torque is directly proportional to current. और हम क्यों चाहते हैं कि torque directly proportional to current हो? क्योंकि हम चाहते हैं कि जितना ज्यादा करंट हो उतना ज्यादा टॉर्क हो, मतलब उतना ज्यादा डिफ्लेक्शन हो।
हम चाहते हैं ना यार कि ज्यादा करंट हो तो ज्यादा डिफ्लेक्शन शो करेगा वो, कम वहां पर करंट होगा तो कम डिफ्लेक्शन शो करेगा। मतलब हम चाहते हैं कि टॉर्क जो है वो करंट पे डायरेक्टली डिपेंड करे, लेकिन अगर वहां पर अल्फा वो एंगल अगर वैरी करेगा तो क्या टॉर्क आई पे डिपेंड कर पाएगा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल? नहीं। ठीक है, इसीलिए हम अल्फा को फिक्स रखना चाहते हैं, और वो फिक्स वैल्यू क्या चाहते हैं हम? 90 डिग्री। और वो अल्फा 90 डिग्री कब होगा? जब आपका मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हर वक्त उस प्लेन के अलोंग रहे, मतलब एरिया वेक्टर के परपेंडिकुलर रहे। ठीक है, आप ये देखो, ये अगर ये अगर आपका कॉइल है तो ये आपका मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, अगर ऐसा कॉइल हो तो कोई हो जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को मोड़ दे ताकि वो उस प्लेन के अलोंग ही हो जाए। ठीक है, तो वो कौन मोड़ता है? सॉफ्ट आयरन कोर। ये कहानी होती है। ठीक है, अब ध्यान देना आप लोग यहां पर, इधर देखो, तो ये समझ में आया कि सॉफ्ट आयरन कोर का पर्पस क्या है। ठीक है, चलो अब देखो यहां पर ये जो आपके बॉटम में स्प्रिंग लगा हुआ है, ठीक है, ये स्प्रिंग का क्या काम है? स्प्रिंग क्यों लगा दिया यहां पर? स्प्रिंग का रीजन ये है कि टू प्रोड्यूस रिस्टोरिंग टॉर्क। आप ये बताओ, अगर वहां पर स्प्रिंग नहीं होता और मान लो करंट फ्लो करता तो ये डिफ्लेक्ट होता, और अगर मान लो करंट जीरो हो गया, मतलब वहां पर हमने स्विच ऑफ कर दिया, तो आप बताओ ये वापस अपनी जगह पे जाना चाहेगा ना यार, तो वापस अपनी जगह पे कैसे जाएगा जब यहां पर स्प्रिंग होगा? क्योंकि आपको मालूम होगा ये चीज कि जब भी किसी स्प्रिंग में ट्विस्टिंग आती है, ठीक है, तो वहां पर एक रिस्टोरिंग टॉर्क डेवलप हो जाता है जो चाहता है कि हम उसको रिस्टोर करें। तो जैसे ही इसमें डिफ्लेक्शन आएगा ना, उस स्प्रिंग में रिस्टोरिंग टॉर्क डेवलप हो जाएगा। ठीक है, और जैसे ही आप स्विच ऑफ करोगे वो रिस्टोरिंग टॉर्क क्या करेगा, उसको वापस से ओरिजिनल पोजीशन पे लेके आ जाएगा, मतलब वापस से जीरो डिफ्लेक्शन पे लेके आ जाएगा, है कि नहीं? तो यहां पर स्प्रिंग का काम क्या है? तो हम यहां पर बोलते हैं स्प्रिंग में जो है आपका स्प्रिंग का purpose here due to spring, here due to spring restoring force, restoring torque developed.
ठीक है, which bring the coil back to original position when current is zero. Is it clear? ठीक है। अब देखो यहां पर जो फॉस्फर ब्रॉन्ज स्ट्रिप का ये स्ट्रिप बना हुआ है, या ये जो आपका स्प्रिंग है ये भी फॉस्फर ब्रॉन्ज का बना हुआ है, ऐसा क्यों? कोई और मटेरियल का हमने क्यों यूज नहीं किया? क्योंकि फॉस्फर ब्रॉन्ज स्ट्रिप जो है ना, उसका टॉर्क कांस्टेंट क्या होता है? बहुत ही कम होता है। ठीक है, मतलब ये आप लोगों ने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा इलेवेंथ क्लास में, ठीक है, F is equal to K X पढ़ा होगा आपने, के एक्स, जिसमें K क्या होता था? स्प्रिंग कांस्टेंट। ये था आपके लीनियर में। अब अगर रोटेशन की बात करें तो फोर्स की एनालॉजी क्या होती है? टाउ। तो टाउ इक्वल टू आपने K इंटू थीटा पढ़ा होगा आपने, ठीक है। तो आप बताओ यहां पर ये जो K है ना, इसे कहते हैं टॉर्क कांस्टेंट, ठीक है। अब देखो यहां पर मैं tau upon K is equal to theta लिख सकता हूं, ठीक है। तो अब बताओ अगर किसी मटेरियल का टॉर्क कांस्टेंट कम होगा तो उसमें डिफ्लेक्शन अच्छा दिखेगा ना, और हम चाहते हैं कि ऐसा वहां पर अगर बहुत ही कम करंट होना तो भी आपका डिफ्लेक्शन अच्छा खासा दिख जाए। और ये बताओ डिफ्लेक्शन अगर अच्छा खासा दिखना है तो उसके लिए ऐसा मटेरियल यूज करना होगा ना जिसका टॉर्क कांस्टेंट कम हो, क्योंकि अगर मान लो उसका टॉर्क कांस्टेंट ज्यादा है, मान लो कोई और मटेरियल यूज किया मैंने जिसका टॉर्क कांस्टेंट ज्यादा है, ठीक है, तो वो इजीली वहां पर बेंट ही नहीं होगा, डिफ्लेक्ट ही नहीं होगा वहां पर। मतलब वहां पर करंट भले कितना भी फ्लो करे लेकिन उसका डिफ्लेक्शन नोटिस नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो हम लोग चाहते हैं कि थोड़ा सा भी करंट फ्लो हो तो वहां पर डिफ्लेक्शन दिख जाए, मतलब थीटा वहां पर एग्जिस्ट कर जाए डिफ्लेक्शन। तो उसके लिए मटेरियल जो है उसका टॉर्क कांस्टेंट क्या होना चाहिए? कम होना चाहिए, है कि नहीं? ठीक है। तो जो फॉस्फर ब्रॉन्ज है ना उसका टॉर्क कांस्टेंट बहुत कम होता है, ठीक है, इसीलिए उसका हम यूज करते हैं यहां पर। Is it clear? ठीक है। तो ये था आपका पूरा construction of moving coil galvanometer, है ना। सिंपल सी कहानी होती है इसमें कि हम करंट को फ्लो कराते हैं तो उस कॉइल में करंट फ्लो करता है और वो प्लेस्ड है मैग्नेटिक फील्ड में, ठीक है। तो due to due to magnetic field उस करंट कैरिंग कॉइल के ऊपर क्या लगेगा? टॉर्क, और टॉर्क की वजह से क्या हो जाएगा? वो डिफ्लेक्ट, और उसके उसके ऊपर लगा हुआ है आपका निडल, तो अगर कॉइल डिफ्लेक्ट हुआ है तो निडल भी क्या होगा? डिफ्लेक्ट। मतलब वहां पर आप देख पाओगे कि हां यहां पर करंट है। Is it clear? ये कहानी होती है इसमें, ठीक है। अब यहां पर कुछ कैलकुलेशन इन्वॉल्व है, वो कैलकुलेशन की हम लोग यहां पर बात करते हैं, ठीक है। चलो तो पहले एक काम करें, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लें, फिर हम देखते हैं इसमें कुछ कैलकुलेशंस हैं वो क्या हैं।
चलो अब देखते हैं यहां पर क्या कैलकुलेशन इन्वॉल्व है, ध्यान देना। आप ये देखो, तुम ये बताओ, जब करंट का फ्लो होगा उस रेक्टेंगुलर कॉइल में, है ना, तो वहां पर टॉर्क डेवलप होगा, ठीक है। तो टॉर्क कितना डेवलप होगा, मैक्सिमम टॉर्क कितना डेवलप होगा, एन ए बी आई, ठीक है। अच्छा, इसमें आपको ये सब पता है ना क्या क्या होता है। एन होगा नंबर ऑफ टर्न्स, ए होगा एरिया ऑफ कॉइल, बी होगा जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोवाइड किया हमने, और आई जो आपने फ्लो कराया है, ठीक। चलो, तो ये आपका होगा यहां पर टॉर्क, ये मैक्सिमम टॉर्क होगा, और हमेशा गैल्वेनोमीटर में मैक्सिमम टॉर्क कंडीशन ही मेंटेन रहती है, ठीक है। अब बताओ, जब ये टॉर्क लगेगा तो रीस्टोरिंग टॉर्क भी डेवलप होगा ना स्प्रिंग में, तो रीस्टोरिंग टॉर्क कितना होगा, रीस्टोरिंग टॉर्क ये होगा आपका के इंटू थीटा होगा ऐसा, ठीक है। और यहां पर आपको यह पता होगा कि जितना उसमें टॉर्क लगा है उतना ही रीस्टोरिंग टॉर्क डेवलप होगा, क्योंकि जैसे ही करंट जीरो करोगे वापस से एकदम उसको एग्जैक्ट ओरिजिनल पोजीशन पे लेके आ जाता है वो, है कि नहीं। तो रीस्टोरिंग टॉर्क और जो टॉर्क वहां पर डेवलप हुआ है वो दोनों बराबर ही होंगे ना यार, ठीक है, तभी तो वो पूरा रिस्टोर कर पाएगा, ठीक है। तो यहां पर हम कहेंगे since torque, maximum torque should be equal to restoring torque, मतलब K theta should be equal to what, N A B I, ठीक। अब देखो यहां पर ध्यान से, यहां पर क्या करोगे, इसको नीचे लाओ, ठीक। तो आप बताओ I is equal to लिख सकते हो क्या, K upon N A B into theta, है ना। अब देखो ध्यान से यहां पर, इधर ये बताओ, ये जो आपका K है वो कांस्टेंट है भाई, आपने जो मटेरियल का यूज किया वहां पर स्प्रिंग सो यूज कर लिया, तो for a given galvanometer K constant, number of turns जो है कांस्टेंट है, जो एरिया होगा कॉइल का वो भी कांस्टेंट है, जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोवाइड कर रहे हो वो भी कांस्टेंट है फॉर अ गिवन गैल्वेनोमीटर, ठीक है। तो आप बताओ ये एक कांस्टेंट है ना, ठीक है। तो यहां पर हम बोलेंगे here K upon NAB is G, which is a constant value, ठीक है। तो ये जो आपका कांस्टेंट है इसे हम लोग कहते हैं G को गैल्वेनोमीटर कांस्टेंट।
galvanometer constant. ठीक है, तो यहां पर अब हम क्या लिख सकते हैं, I is equal to G into theta. ठीक है, तो आप बताओ यहां से आपको देख के लग रहा है क्या I is directly proportional to theta, है कि नहीं? मतलब जितना ज्यादा करंट उतना ज्यादा वहां पर डिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा, ठीक है कि नहीं है? तो यहां पर यह चीज जस्टिफाई हो गई ना कि जितना ज्यादा करंट फ्लो करेगा उस कॉइल में उतना ज्यादा टॉर्क लगेगा, मतलब उतना ज्यादा डिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा। ठीक है, तो I is directly proportional to theta, और इसमें ये जो K upon NAB है इसे कहते हैं गैल्वेनोमीटर कांस्टेंट्स। मतलब ये पर्टिकुलर गैल्वेनोमीटर के लिए ये सारी चीजें क्या होंगी, कांस्टेंट होंगी। Is it clear? ठीक है, चलो तो ये हो गया यहां पर जो कैलकुलेशन इन्वॉल्व था। क्लियर है कहानी? ठीक है, तो आप लोग एक काम करें, इसका स्क्रीनशॉट ले लें। ठीक है, चलो अब यहां पर हम बात करेंगे सेंसिटिविटी ऑफ गैल्वेनोमीटर, उसकी बात करेंगे हम लोग। ठीक है, तो चलो शुरू करते हैं, ध्यान देना। सेंसिटिविटी ऑफ गैल्वेनोमीटर, देखो हम कहते हैं कि गैल्वेनोमीटर बहुत ही ज्यादा सेंसिटिव होता है। तो सेंसिटिव का मतलब क्या, तुम लोग क्या समझते हो सेंसिटिव का मतलब? ठीक है, तो मेरी बात को सुनना ध्यान से। सेंसिटिविटी का मतलब यह होता है कि गैल्वेनोमीटर बहुत ही स्मॉल करंट भी अगर फ्लो करेगा ना तो भी वो डिफ्लेक्शन शो कर देगा। Galvanometer is is said to be very sensitive if it shows large deflection for a very small current. ठीक है, देखो डेफिनेशन क्या लिखा हुआ है, A galvanometer is said to be very sensitive if it shows large deflection even when a small current is passed through it. ठीक है, और जनरली जो गैल्वेनोमीटर्स होते हैं वो सेंसिटिव होते हैं, मतलब थोड़ा सा भी करंट फ्लो करेगा ना सर्किट में वो डिफ्लेक्शन शो कर देगा। आ रही है बात समझ में? इसीलिए हम कहते हैं कि गैल्वेनोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है to detect a very small current. Is it clear? ठीक है, चलो अब देखो यहां पर, अब मैं चाहता हूं कि गैल्वेनोमीटर को सेंसिटिव बनाया जाए। मतलब हम क्या करते हैं कि गैल्वेनोमीटर इतना ज्यादा सेंसिटिव होता है, तो सुनना ध्यान से, यहां पर इधर देखो, आप ये बताओ अभी रिलेशन क्या देखा था आपने, I is equal to what, K upon N A B into theta, ये देखा था आपने अभी। तो यहां से थीटा को क्या लिख सकते हैं, N A B upon K into I ना। देखो वहां से थीटा को सेपरेट करो तो थीटा लिख सकते हैं N A B into I upon K, ठीक है। अब देखो ध्यान से इस एक्सप्रेशन को, हम चाहते हैं कि फॉर अ गिवन करंट, मतलब करंट अगर फिक्स है तो ये थीटा ज्यादा हो। फॉर अ गिवन करंट हम चाहते हैं कि डिफ्लेक्शन ज्यादा हो, मतलब उसको सेंसिटिव बनाना चाह रहे हैं। तो आप बताओ, for a given current if we want theta should be more, for that आपका नंबर ऑफ टर्न ज्यादा कर दो तो आपका थीटा ज्यादा हो जाएगा, या कॉइल का एरिया ज्यादा कर दो तो थीटा ज्यादा हो जाएगा, या मैग्नेटिक फील्ड वहां पर स्ट्रॉन्ग प्रोवाइड करो तो वहां पर थीटा ज्यादा हो जाएगा, या फिर जो मटेरियल यूज कर रहे हो उसका टॉर्क कांस्टेंट कम हो, तो अगर के कम होगा तो भी थीटा क्या होगा, ज्यादा होगा। तो हम चाहते हैं कि गैल्वेनोमीटर को सेंसिटिव बनाया जाए, तो उसके लिए हम चाहते हैं कि फॉर अ गिवन करंट जो आपका एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन हो वो ज्यादा हो, तो उसके लिए अंदर जो मैन्युफैक्चरिंग में चेंज करनी चाहिए वो क्या कर सकते हैं, आप ज्यादा टर्न यूज करो, ठीक है, ज्यादा बड़ा एरिया का लो आप कॉइल, ज्यादा स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड प्रोवाइड करो, ठीक है, और फिर ऐसा मटेरियल यूज करो वहां पर जिसका टॉर्क कांस्टेंट कम हो। तो ऐसा करने से वहां पर डिफ्लेक्शन ज्यादा देखने को मिलेगा फॉर अ गिवन करंट, है कि नहीं। लेकिन यहां पर कुछ चैलेंजेस हैं। क्या चैलेंजेस हैं, देखो हम ज्यादा नंबर ऑफ टर्न्स नहीं कर सकते, एक पर्टिकुलर लिमिट तक ही हम नंबर ऑफ टर्न्स को इंक्रीज कर सकते हैं, नहीं तो अगर ज्यादा टर्न्स करोगे तो वहां पर गैल्वेनोमीटर बल्कि हो जाएगा, ठीक है। तो नंबर ऑफ टर्न्स को हम एक सर्टेन लिमिट के बाद इंक्रीज नहीं कर सकते, ठीक है। वही कहानी एरिया के साथ भी है कि ज्यादा बड़ा कॉइल यूज नहीं कर सकते हम, वो भी क्या बनाएगा, ठीक है, आपके गैल्वेनोमीटर को बल्कि बनाएगा, है ना, ठीक है। लेकिन हां, मैग्नेटिक फील्ड को हम इंक्रीज कर सकते हैं by providing a strong horseshoe magnet, ठीक है, मतलब ऐसा मैग्नेट यूज करो जो कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड प्रोवाइड करे, वो कर सकते हैं हम, है कि नहीं, ठीक है। तो यहां पर मैग्नेटिक फील्ड को हम इंक्रीज कर सकते हैं by providing horseshoe magnet, strong horseshoe magnet, ठीक। फिर ये जो आपका के है, मतलब ऐसा मटेरियल यूज करो जैसे था ना आपका फॉस्फर ब्रॉन्ज, ठीक है, जिसका टॉर्क कांस्टेंट बहुत कम हो, ऐसा मटेरियल यूज करोगे ना, ठीक है, तो वहां पर डिफ्लेक्शन अच्छा देखने को मिलेगा।
ठीक है, तो यहां पर अपने हाथ में जो है ना वो है मैग्नेटिक फील्ड और के, ये चीज है। बाकी एन और ए जो है ना वो एक सर्टेन लिमिट के बाद उसको हम बढ़ा नहीं सकते यार। Is it clear? ठीक है, तो ये कहानी है। तो वही बातें लिखी हुई यहां पर। For a given value of I, theta will be large of N A B by K is large. ठीक है, if N A B by K is large, तो उसके लिए एन लार्ज कर दो, ए लार्ज कर दो, बी लार्ज कर दो या के स्मॉल चूज करो। ठीक है, लेकिन ये दोनों सर्टेन लिमिट तक ही हम कर सकते हैं, लेकिन इनको हम काम कर सकते हैं, स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड प्रोवाइड कर सकते हैं, हम ऐसा मटेरियल चूज कर सकते हैं जिसका के कम हो, ये अपने हाथ में होता है, है कि नहीं? तो ऐसे करके हम गैल्वेनोमीटर को सेंसिटिव बना सकते हैं। Is it clear? ठीक है, चलो तो जरा इसका स्क्रीनशॉट लें। चलो अब जो मैंने बातें कही थी ना वो यहां पर पूरा लिखा हुआ है कि भैया नंबर ऑफ टर्न्स को हम उतना इंक्रीज नहीं कर सकते, सर्टेन लिमिट तक इंक्रीज कर सकते हैं। तो जो बातें मैंने बोली हैं वो यहां पर लिखा हुआ मिलेगा आपको, तो इसको जरा स्क्रीनशॉट ले लें। चलो अब हम बात करते हैं सेंसिटिविटी दो टाइप की होती है, एक होता है करंट सेंसिटिविटी और एक होता है वोल्टेज सेंसिटिविटी। क्या होता है ये करंट सेंसिटिविटी? ध्यान देना, देखो current sensitivity is the amount of deflection per unit current flowing through it. मतलब जब यूनिट करंट फ्लो करेगा उस गैल्वेनोमीटर में, उस समय जो अमाउंट ऑफ डिफ्लेक्शन होगा that is called as current sensitivity. तो simple deflection per unit current, इसे कहते हैं करंट सेंसिटिविटी। ठीक है, ये कुछ टर्म्स हैं जो कि अपन को पता होना चाहिए। ठीक है, तो सिंपल कहानी है, deflection per unit current is current sensitivity, है ना। तो इसका यूनिट क्या होगा? ऑब्वियस सी बात है, रेडियन पर एम्पियर होगा कि नहीं होगा? ठीक है, चलो अब वोल्टेज सेंसिटिविटी क्या होगा? सिंपल, आपका deflection per unit applied potential difference. ठीक है, तो जब गैल्वेनोमीटर के अक्रॉस वो टर्मिनल T1 T2 remember है ना, उस T1 T2 के अक्रॉस अगर आप यूनिट वोल्टेज अप्लाई करते हो, ठीक है, तो उस समय जो डिफ्लेक्शन देखने को मिलता है that is called as voltage sensitivity. तो सिंपल आपका deflection per unit potential difference, उसे कहते हैं वोल्टेज सेंसिटिविटी, है ना। तो डेफिनेशन लिखा हुआ है, it is defined as deflection produced in galvanometer when a unit potential difference applied across the galvanometer.
है कि नहीं? ठीक है, इसका यूनिट क्या होगा? रेडियन पर वोल्ट। क्लियर? ठीक है, अब देखो यहां पर मैंने कुछ चेंजेस किए हैं। देखो थीटा अपॉन we होगा ना ये फॉर्मूला वोल्टेज सेंसिटिविटी का, क्या वी को लिख सकते हो I R Ohm's law से? और ये बताओ थीटा अपॉन आई को क्या लिख सकते हो? करंट सेंसिटिविटी। तो थीटा अपॉन आई को लिखा करंट सेंसिटिविटी, मतलब voltage sensitivity equal to current sensitivity upon R हुआ ना। ठीक है, तो ये रिलेशन होता है VS equal to IS upon R. This is the relation between voltage sensitivity and current sensitivity. Is it clear? ठीक है, तो ये था आपका सिंपल सेंसिटिविटी ऑफ गैल्वेनोमीटर। तो ये इंपॉर्टेंट फॉर्मुलेज हैं, है ना, ये अभी आगे चल के यूज होगा आपके, ठीक है, न्यूमेरिकल्स में। चलें तो यहां पर अपना एक काम करें, पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लें। ठीक है, तो यहां पर अपना ये जो आपका इंट्रोडक्शन था moving coil galvanometer का, ये खत्म होता है। नेक्स्ट वीडियो जो रहेगा ना, वहां पर अपन बात करेंगे conversion of galvanometer into ammeter and voltmeter. कैसे हम गैल्वेनोमीटर को कन्वर्ट करते हैं एमीटर या वोल्टमीटर में, वो हम देखेंगे इन द नेक्स्ट वीडियो. ठीक है, तो बस ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए आपको क्या करना है, सिंपल magnet brains डॉट कॉम पे जाना है, वहां पर आपको अपनी क्लास सेलेक्ट करनी है, अपना सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है। जैसे आपने सेलेक्ट किया physics, वॉच नाउ पे क्लिक करेंगे, जैसे क्लिक करेंगे चैप्टर की लिस्ट मिलेगी आपको, फिर जो भी आपको पढ़ना है उसको क्लिक करें और फिर ऐसा वीडियो देखने को मिल जाएगा। सिंपल। तो बस अंत में यही कहूंगा कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो और अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो तो आप इसको लाइक ज़रूर करें, और अगर आप चैनल में नए हो तो आप इसको जल्दी सब्सक्राइब करें ताकि कोई भी अपकमिंग वीडियो हो वो आपसे मिस ना हो, और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें ताकि उनको भी इस चीज़ का फ़ायदा मिल पाए। Thank you.